नमस्ते प्रीती की रसोई में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे सूजी की इडली साथ में सामभर और नारियल की चटनी ना आपको घंटो भीगोना है और ना ही पीषना है जट पर त्यार हो जाती है सूजी और दही से तो चलिए हम बनाना यह स्टार्ट करते हैं यह हमारा एक चोटा सा नारियल है इसको हमने खोड़ के और चिल्का उतार लिया है इसको चोटे-चोटे क्यूब में काट लिया है और मिक्सरजार में डाल देंगे और 3-4 हरी मिश तोड़कर डालेंगे और चार से पांच लासन की कलिया और यह 1 मुठ्थी अहरा स्वादनिया और एक निबू निचोड़ देंगे इसमें और आप निबू के जगह पर दही भी डाल सकते हैं दही से भी बहुत रेश्टी होता है अब हम डालेंगे स्वादनिया नमक और इसको पीश लेंगे और यह हमारा पीश के रेडी हो गया इसको बाउल मन निकाल लेंगे एक से ड्र चमज पानी डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें तड़का लगाएंगे पैन में रिफाइन ओल डालेंगे एक से दो चमज और थोड़ा सा गरम होने देंगे अब यह गरम हो चुका है लेम को कम करेंगे और आधा टी स्पून जीरा डालेंगे और आधा टी स्पून राई और आधा टीस्पून उड़ा दाल और आधा टीस्पून चना दाल डालेंगे तो थोड़ा सा चलाएंगे इसको इसे हिला लेंगे अब हम डालेंगे कड़ी पता साथ से आठ कड़ी पता डालेंगे और एक सुखी लाल मिश डालेंगे थोड़ा सा इसको चला लेंगे और यह हमारा चटनी तयार हो गया और इसको साइड करेंगे और यह हमारी आधी लवकी है इसको हम छोटा-छोटा काट लेंगे और कुकर में डाल देंगे और आधा कप बिंच डालेंगे और आधा कप कद्व डालेंगे और फुर्ड कप यह तूर डाल है इसको दो-तिन पानी थो लिया है टो शुकर में अब हम डालेंगे पानी दो से तीन कप पानी डालेंगे यह हमने आधा अधा कप दो बड़ डाला है तिछ चलाएंगे पूरा मिलके तीन कफ हो गया और अब हम डाल देंगे इसमें स्वाधनसार नमक और डालेंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर फिर हम इसको चलाएंगे चलाके इसका धकन लगा देंगे अब हम तीन से चार सिटी आने तक पका लेंगे अब हम बावल में दो कप सूजी लेंगे यह मोटी वाली सूजी है और इडली के लिए आप मोटा या पतला कोई भी ले सकते हैं हमने दो कप लिया है और एक कप दही डालेंगे दो कप सूजी में एक कप दही अब कटोरी से या कप से किसी से भी नाप सकते हैं और अब हम इसको मिक्स करेंगे और हमने एक कप पानी लिया है और इसको थोड़ा-थोड़ा डाल के मिक्स करेंगे और हम इसको ना ज्यादा पतला और ना ज्यादा गाढ़ा मिडियम अभी करेंगे त्योंकि यह पानी सोख लेगा बाद में और आधा इंच अधरक का टुकड डालेंगे गीश के और अब हम इसको मिला लेंगे अच्छे से और पानी हमने आधा कप डाला था और तीन-चार चमच अब हम इसको ढग के रख देंगे 10-15 मिनट के लिए यह हमारे 3-4 सीटी हो गए और यह थंडा भी हो चुका है और अब हम इसको तड़का लगा लेंगे 3 टेबल स्पून और गरम होने देंगे यह हमारा गरम हो चुका है अधा चमच जीरा डालेंगे और एक तेज पत्तार डालेंगेढ़ और दो से तिन हर इमिस डालेंगे इसको हमने दो-दो टुकड़ा कर लिया है अर दो हरी लाइची डालेंगे इसको हमने 20 से खोल लिया था अब हम आदा टीस्पून पुटा हुआ लासन डालेंगे और एक बड़े साइज का प्याज डालेंगे बारीक कटा हुआ डाल देंगे और इसको चलाएंगे गोल्डेन ब्राउन होने तक इसको बुलेंगे और यह हमारा गोल्डेन ब्राउन हो चुका है अब हम डालेंगे इसमें दो मेडियम साइज का टमाटर बारीक कटा हुआ अब हम थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि यह हमारा टमाटर जल्दी गल जाए और नमक ध्यान से डालें क्योंकि हमने दाल में भी डाला है अब हम डालेंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून कस्मिरी लाल मिर्स इसे कलर बहुत अच्छा आता है और यह तीखी नहीं होती है और एक टीस्पून डालेंगे धनिया पाउडर और आ सामभर मसाला फिर हम इसको चलाएंगे थोड़ा साम पानी डालेंगे एक दो चमच के करीब ताकि मसाला एक में मिल जाए और अच्छे से भुण जाए हम मसाले को तेल छोड़ने तक पका लेंगे और यह देखिए तेल छोड़ चुका है अब हम डाल देंगे दाल को ध्यान से डालेंगे ताकि उच लेना थोड़ा साम पानी डालेंगे और थोड़ा सा हारा धनिया डालेंगे और आपको जैसा रखना है गाढ़ा रखना या पतला आप अपने अमसार पानी डाले हमने थोड़ा गाढ़ा ही रखा है फिर हम चलाएंगे हमने दो चमच इमली लिया था आधा कप पानी में भीगो दिया था और इसको हमने निचोड क तेसटी बनाने के लिए सांबर के पिन में दो चमच गीक डालेंगे एगर का देशी घी घी और एक पिंच हिंग डालेंगे अब हम डालेंगे आधा टीस्पून जीरा और आधा टीस्पून राई और दो लाल मिश डालेंगे बीसी हमने थोड़ा था और 5-6 कड़ी पत्ता डालेंगे गयस को बंद करेंगे अब हम चड़का डाल देंगे इसमें सांबर में और यह देखिए एकदम टेस्टी डिलीसियस हमारा सांबर बन के रेडी है थोड़ा साम चड़का पेंड में डाल देंगे ताकि सारा तेल निकल अब हम ढखके साइड करेंगे इसको और यह देखिए हमारी सूजी फूल चुकी है अच्छे से पानी सोख लिया है और पहले से गाढ़ा भी हो चुका है और अब हम डालेंगे खोड़ा सा नमप और एक चमच इनो पाउडर डालेंगे और अभी हम मिलाएंगे नहीं अभी हम इस्टेंड में समय तेल लगा लेंगे अच्छे से तेल लगाएंगे ब्रस से ताकि हमारी इबली बढ़ियां से निपल जाए और अब हम डाल देंगे इनो और एक डेट चमच के करीब पानी डालेंगे उसमें ताकि बढ़ियां से उसमें जागा जाए और अच्छे से इसक और सॉफ्ट बनता है और अब हम जल्दी जल्दी डाल लेंगे इस्टेंड में तारा हम डाल लेंगे ऐसे ही और अच्छे से कर देंगे जो इधर उधर हुआ है अब हम और इसमista लगा देंगे इडली पलेट के ऊपर जो दुसरा वाला पलेट है होल वाला पॉर्शन होना चाहिए और इडली के ऊपर इडली ना रखें ताकि इडली अच्छे से फूले और ये हमने पहले से पानी गरम होने के लिए रख दिया था ये उबल चुका है पान को अब हम इस चेंड श्में डाल देंगे और ढखकन लगा देंगे और 12-15 मिनट पकाएंगे इसको और यह हमारा 12-15 मिनट हो चुका है अब हम इसको ठंडा होने देंगे और यह देखिए हमारा ठंडा हो चुका है चक्कु से सारा किनारा इसका छुड़ा लेंगे ताकि आसानी से निकल जा एडली और यह देखिए यह कितना जालीदार बना हुआ है एडली एकदम सौफ्ट जालीदार और बहुत जल्दी बन जाता है देखिए सारा निकाल लेंगे और नहीं इसको भीगोना है और नहीं पीछना है यह जटपट त्यार हो जाती है इडली सुजी की और यह देखिए ऐसे दबा के दिखाएंगे कितना सॉफ्ट है देखिए यह तोड़के दिखा रहे हैं कितना अंदर से एकदम रूई जैसा स्पंजी हुआ है यह नॉर्मल एडली से बहुत जल्दी बन के त्यार हो जाता है और इसका स्वाद भी अच्छा होता है तो आप ज झालिए जा झालिए टापना प्राहता है कितना यह तो आपके वादना शॉट हमीर झालिए यह तो जालिए कितना अवे थायो जो जाटा है सॉट Cand